नमस्कार दोस्तों आपका मेरे सिंपल फार्मेसिस्ट्री चैनल में स्वागत दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आर एल के बारे में जिसको रिंगर लैक्टेट सल्यूशन बोला जाता है फ्रेंड्स रिंगर सल्यूशन बोला जाता है तो इसके बारे में बात करेंग और pharmacy से later information देता रहे तो दोस्तो अगर आप हमारे चनल पर पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चनल को subscribe करें वीडियो अच्छा लगने पर वीडियो को like and share करें तो चलिए आज का वीडियो स्टाट करते हैं सबसे पहले हम जान लेते हैं फ्रेंट्स जो ringer lactate solution होता है इसमें मुख रूप से क्या पाया जाता है दोस्तो इसमें sodium lactate होता है sodium hydro chloride होता है potassium hydro chloride होता है और दोस्तो calcium chloride होता है और water for injection sufficient amount तो ये मुख रूप से इसमें composition होता है फ्रेंट्स जिसके हम अगर उपयोग के बारे में बात करें तो दोस्तो इसका उपयोग अगर सरीर में पानी की कमी हो गई है electrolyte की कमी हो गई है daria के काड़ या फिर vomiting के काड़ तो उस case में ये चढ़ाया जाता है दोस्तो इसका उपयोग अगर blood pressure कम है मतलब hypotension है तो उस case में भी इसका उपयोग किया जाता है दोस्तो अगर accident होने के बाद में किसी का बहुत ज्यादा blood loss हो गया है तो उस case में भी इस जाता है कहने का मतलब है इसमें medicines मिला के चढ़ाया जाती है चढ़ाया जाता है दोस्तो ये और दोस्तो अगर जो eyes होते हैं वो किसी chemical से जल गई है बर्न हो गई है तो उसको wash करने के लिए भी solution का योज किया जाता है दोस्तो अगर metabolic acidosis है तो उस case में भी RL ringer lactate solution का उपयो तो दोस्तो तीन से चार बोतले 24 घंटे में चढ़ाया सकती है अगर हम इसके side effect के बारे में बात करें तो आपको जहां पे ये drip लगाई जाएगी वहां पे swelling हो सकती है और edema हो सकता है edema एक प्रकार की बीमारी होती है friends जिसमें fluid retention हो जाता है अगर ऐसा कोई लच्छड आप करें जिससे आपका further treatment हो सके दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं इसके warnings के बारे में कि किन मरीजों को ये नहीं चढ़ाना चाहिए तो दोस्तो अगर किसी का blood pressure high है blood pressure बढ़ा हुआ है तो उस case में इसका उपयोग नहीं करना चाहिए दोस्तो अगर kidney या फिल लीवर की कोई बीम चढ़ाना है या नहीं चढ़ाना है तो दोस्तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छे लगी होगी अगर वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे मिलते हैं अगले वीडियो में friends take care bye